गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं आपकी निगार मैम। आज हम लोग क्लास सिक्स में सिविक्स पढ़ेंगे। सिविक्स में हम लोग आज चैप्टर फाइव पढ़ेंगे। क्या नाम है चैप्टर फाइव का? पंचायती राज। तो चलिए बच्चों, आज हम लोग ये चैप्टर शुरू करते हैं। देखिए बच्चों, ये एक सभा बैठी हुई है गाँव की, ठीक है? तो चलिए ये चैप्टर हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज का दिन बड़ा ख़ास है। सभी लोग जल्दी जल्दी ग्राम सभा के लिए जा रहे हैं। क्या आपको पता है क्यों? क्योंकि पंचायत के चुनाव के बाद आज पहली बार ग्राम सभा की बैठक हो रही है। हरदास गाँव के लोग, हरदास गाँव गाँव का क्या नाम है? हरदास। तो हरदास गाँव के लोग ये जानने के लिए बहुत उत्सुक हैं कि नई पंचायत ने उनके लिए क्या योजना बनाई है। तो बच्चों, ये क्या है? एक छोटा सा गाँव है, उस गाँव गाँव का क्या नाम है? हरदास। उस गाँव के लोग बहुत ही एक्साइटेड हो रहे हैं कि आज जो पंचायत बनी है उसमें क्या योजना बनाई गई है, यानी गाँव के लिए क्या-क्या किया गया है, ठीक है। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर एक वर्ग में आप लोगों को दिखाई दिया होगा, तो उसको देखिए, ग्राम पंचायत के बारे में लिखा हुआ है उसमें, ठीक है। तो ग्राम सभा एक पंचायत के क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्कों की सभा होती है। ग्राम सभा क्या होती है? एक पंचायत के क्षेत्र में जहाँ पर पंचायती क्षेत्र होता है, जहाँ पर पंचायत किया जाता है, उन क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्कों की सभा होती है। वयस्कों की सभा होती है, यानी वहाँ पर सिर्फ जो 18 वर्ष के उम्र के हो जाते हैं, यानी जो वयस्क हो जाते हैं, उन्हीं वही लोग वहाँ जा सकते हैं। उनके सिर्फ एक गांव हो, यानी उनमें सिर्फ एक गांव हो और एक से ज्यादा, यानी कि जो सभा होती है वो उसमें एक गांव के लोग हो सकते हैं या एक से ज्यादा गांव के हो सकते हैं, जैसा कि इस उदाहरण में दिया गया है। कई राज्यों में हर गांव की ग्राम सभा की बैठक अलग-अलग होती है। कोई भी व्यक्ति जिसकी उम्र 18 वर्ष या उससे ज्यादा हो, जिसे वोट देने का अधिकार प्राप्त हो और उसका नाम ग्राम की मतदाता सूची में हो, वह ग्राम सभा का सदस्य होता है। यानी कि जो जो व्यक्ति 18 वर्ष का हो गया है और वो मतदाता सूची में उसका नाम भी दर्ज है तो वो क्या है, ग्राम सभा का सदस्य हो सकता है। लेकिन बच्चों, यदि वो 18 वर्ष का हो गया है लेकिन उसका नाम मतदाता सूची में नहीं है, वोटर आईडी में भी उसका नाम नहीं है, तो यानी उसके पास कोई वोटर आईडी नहीं है, तो वो ग्राम सभा का सदस्य नहीं हो सकता। जब तक नहीं हो सकता है जब तक कि उसका नाम मतदाता सूची में ना हो, ठीक है। तो ये ग्राम सभा ग्राम सभा है, यानी कि ग्राम सभा क्या होता है, एक पंचायत के क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्क की सभा होती है, ठीक है। और उस सभा में वही सदस्य हो सकते हैं जो 18 वर्ष से ऊपर के हों और उनका नाम मतदाता सूची में अंकित हो, ठीक है। देखिए ग्राम सभा, ग्राम सभा की बैठक की शुरुआत में सरपंच और पंच के ने सड़क की मरम्मत पर होने वाले खर्च का ब्यौरा दिया। ये सड़क गांव को मुख्य सड़क से जोड़ती है। इसके बाद पानी की कमी पर चर्चा होने लगी। यानी उस गांव का जो सरपंच था उसने क्या किया, गांव का जो सचिव था उसने क्या किया कि ब्यौरा दिया और उसके बाद खर्च का ब्यौरा दिया उसने, और उसके बाद क्या हुआ कि पानी की कमी पर चर्चा होने लगी। गांव में सबसे गांव सॉरी गांव में रहने वाली तीजिया ने बोलना शुरू किया। गांव में एक औरत थी, उसका नाम तीजिया था। उसने बोलना शुरू किया कि हरदास गांव में पानी की कमी की समस्या बहुत बढ़ गई है। हैंड पंपों का पानी जमीन में बहुत नीचे चला गया है। तो उसने क्या कहा कि तीजिया ने ये कहा कि देखिए जो हमारा गांव है हरदास, उस गांव में पानी की समस्या बहुत ज़्यादा हो गई है और जो हैंड पंपों का पानी है वो बहुत गहराव में चला गया है, यानी ज़मीन के नीचे चला गया है। मुश्किल से हैंड पंप में थोड़ा बहुत पानी आता है। तो औरतों को तीन की, किलोमीटर दूर सूरू नदी से पानी ले लेने जाना पड़ता है। तो उसने अपनी समस्या बताई कि जो औरतें हैं उनको तीन किलोमीटर दूर जाना पड़ता है पानी लेने के लिए, ठीक है। तो ग्राम पंचायत में यही होता है ना कि सब अपनी अपनी समस्या रखते हैं। एक सदस्य ने सुझाव दिया और सूरू नदी का पानी पाइप से लाकर गांव में एक बड़ी सी।
चलिए बच्चों, अब हम लोग ग्राम पंचायत के बारे में देखते हैं कि एक ग्राम पंचायत कई वार्डों में बटी हुई होती है। यानी जो ग्राम पंचायत होती है उसको वो कई वार्ड में बटी होती है। मोहल्ला जो होता है, वार्ड वार्ड नंबर आप लोग सुने भी होंगे ना कि मोहल्ला वार्ड नंबर मेरा ये है, ठीक है? तो अलग अलग वार्ड का अलग अलग नंबर होता है, ठीक है? तो प्रत्येक वार्ड अपना एक प्रतिनिधि चुनता है और हर वार्ड का एक मेंबर होता है, जिसको बोलते हैं कि मेरे वार्ड का ये नंबर, ये मेंबर है। तो जो सदस्य को चुना जाता है, जो प्रतिनिधि को चुना जाता है, उसी को जो वार्ड पंच के नाम से जाना जाता है, उसी को हम लोग मेंबर के नाम से जानते हैं। इसके साथ पंचायत क्षेत्र के लोग मिलकर सरपंच को चुनते हैं और इसके साथ जो पंचायत के क्षेत्र होते हैं वो लोग मिलकर के सरपंच को चुनते हैं, यानी मुखिया को चुनते हैं, जो पंचायत का मुखिया होता है। फिर है वार्ड पंच और सरपंच मिलकर के ग्राम पंचायत का गठन पाँच साल के लिए करते हैं। कितने साल के लिए करते हैं? पाँच साल के लिए करते हैं। तो ग्राम पंचायत का एक सचिव होता है जो ग्राम सभा का भी सचिव होता है। तो जो ग्राम पंचायत का जो सचिव होता है वही ग्राम सभा का भी सचिव होता है। तो सचिव का चुनाव नहीं होता। सचिव का क्या होता है? चुनाव नहीं होता है और वो सरकार द्वारा नियुक्त, नियुक्ति की जाती है। यानी उस सचिव की जो नियुक्ति होती है वो सरकार द्वारा होती है। सचिव का काम क्या होता है? ग्राम सभा एवं ग्राम पंचायत की बैठक बुलाना और जो भी चर्चा और निर्णय हुए हैं उसका रिकॉर्ड रखना। ग्राम जो सचिव होता है उसका क्या क्या काम होता है? तो वो सचिव क्या करता है? ग्राम सभा कराता है, ग्राम सभा एवं ग्राम पंचायत की बैठक बुलाता है और जो भी समस्या होती है उसका रिकॉर्ड रखता है वो, ठीक है? तो ये ग्राम सचिव का काम होता है, ठीक है बच्चों? बड़ी सी टंकी में भर लेते हैं, उससे पानी की आपूर्ति हो जाएगी। लेकिन दूसरों को लगा कि ये बहुत महँगा पड़ सकता है। उन्होंने कहा कि इस साल हम क्या करते हैं, इस साल हैंडपंप और गहरे कर लेते हैं, अपना हैंडपंप जो है वो और गहरा कर लेते हैं और कुओं को साफ कर लेते हैं। तो तीजिया ने कहा कि इतने से तो काम नहीं चलेगा, हमें कुछ पक्की व्यवस्था करनी पड़ेगी, क्योंकि हर साल पानी का स्तर नीचे ही गिरता जा रहा है। जितना पानी जमीन में रिस के जाता है वह हम उससे ज्यादा उपयोग करते हैं। तो उसके बाद देखिए, उसके बाद ग्राम सभा ग्राम सभा के एक सदस्य है अनवर, उसने बताया, उसने क्या कहा कि सबको, उसने कहा कि महाराष्ट्र के एक गाँव में पानी संरक्षण के एक तरीके देखे। उसने बताया कि हमने महाराष्ट्र में ग्राम सभा के गाँव में पानी संरक्षण के लिए एक तरीका देखा। वो उस गाँव में अपने भाई से मिलने गया था। उसको जल संवर्धन विकास कार्यक्रम कहते हैं। यानी उसने जो तरीका देखा उसको क्या कहते हैं? जल संवर्धन विकास कार्यक्रम, ठीक है, यानी वाटरशेड के नाम से उसको जाना जाता है। उसने सुना था कि सरकार ने उसके लिए पैसा भी दिया था, ठीक है। इसके उसके भाई के गाँव में लोगों ने पेड़ लगाए थे, नालों पर चेक डैम यानी छोटे-छोटे बाँध बनाए थे, एक टंकियाँ बनाई थी, ठीक है। तो सबको अनवर का ये विचार जो था वो बहुत ही अच्छा लगा और सबने एक ग्राम पंचायत को इसके बारे में पता करने के लिए कहा, ठीक है। यानी सबने क्या कहा कि अनवर का विचार बहुत ही अच्छा है और सबने ग्राम पंचायत को इसके बारे में पता करने के लिए कहा। किसको कहा था? तो ग्राम पंचायत को कहा था, ठीक है। जो अगला मुद्दा जो था ग्राम सभा की चर्चा का, वो था गरीबी का, ठीक है। तो गरीबी में जैसे ही कुछ लोगों का नाम पढ़ना शुरू किया गया, वैसे ही लोगों के बीच क्या हुआ, खुसर फुसर होने लगी, ठीक है। लोग आपस में खुसुर फुसुर करने लगे। तो नटवर ने हाल ही में एक रंगीन टेलीफोन टेलीविज़न खरीदा है और उसके बेटे ने एक नई मोटरसाइकिल भी भेजी है। ऐसे लोग खुसुर फुसुर बात कर रहे थे, ठीक है। वो गरीबी रेखा के नीचे कैसे हो सकता है? लोग आपस में बात कर रहे थे कि अभी उसने ऐसे टेलीफोन खरीदा है, मोटरसाइकिल खरीदा है, तो वो गरीबी रेखा के नीचे कैसे हो सकता है। सूरजमल ने अपने पास बैठे आदमी से धीरे से कहा कि सरोज ने सुखी बाई से कहा कि बिरजू का नाम इस सूची में कैसे आ गया, बिरजू का नाम इस सूची में कैसे आ गया, ठीक है। उसके पास तो इतनी जमीन है, इस सूची में तो सिर्फ गरीब लोग होने चाहिए। ओम प्रकाश एक मजदूर है, उसके पास बिल्कुल जमीन नहीं है, वो मुश्किल से अपना गुजारा चला पाता है।
पर उसका नाम इस सूची में नहीं है। तो ये सारी बातें हो रही थी आपस में। तो सुखी बाई ने कहा कि तुम्हें तो पता ही है कि नटवर और बिरजू अमीर चंद्र के दोस्त हैं। और अमीर चंद्र, बच्चों आगे पढ़ने से पहले हम लोग थोड़ा सा ग्राम पंचायत के कार्यों के बारे में देख लेते हैं कि ग्राम पंचायत क्या करती है। तो ग्राम पंचायत पूरे गांव के हित में निष्पक्ष रूप से काम कर सके, ठीक है। ग्राम पंचायत पूरे गांव के लिए हित के हित में निष्पक्ष रूप से काम कर सके, इसमें ग्राम सभा की महत्वपूर्ण भूमिका है। ग्राम सभा की महत्वपूर्ण भूमिका होती है जिसके कारण जो ग्राम पंचायत होती है वो सबके हित में काम कर सकती है। तो ग्राम सभा की बैठक में ग्राम पंचायत अपनी योजनाएं लोगों के सामने रखते हैं, ठीक है। ग्राम सभा की बैठक में जब ग्राम सभा की बैठक होती है तो उसमें ग्राम पंचायत जो होते हैं वो सब अपनी योजनाएं लोगों के सामने रखते हैं, अपनी अपनी बात को रखते हैं। ग्राम सभा पंचायत को मनमाने ढंग से काम करने से रोक सकती है। तो ग्राम सभा का क्या काम है कि वो पंचायत को अपने मनमाने ढंग से काम करने से रोक सकती है। साथ ही पैसों का दुरुपयोग और कोई गलत काम न हो इसकी निगरानी भी करती है। इस तरह से ग्राम सभा चुने हुए प्रतिनिधियों पर नजर रखने और लोगों के प्रति उन्हें जिम्मेदार और जवाबदेह बनाने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो बच्चों, ग्राम सभा का काम समझ में आया कि ग्राम सभा के द्वारा जो पंचायत बैठती है उससे कोई गलत काम ना हो जाए या फिर कोई ऐसी योजनाएं ना बन जाएं जो गलत हो, तो उसकी निगरानी करती है, ठीक है। जो ग्राम सभा के बारे में पढ़ने से पहले हम लोग अमीर चंद्र के बारे में पढ़ रहे थे। तो सबसे अच्छा होगा बच्चों अगर आप लोग पढ़ते समय अपने सामने किताब रखें तो आपको समझने में बहुत ही आसानी होगी और आप बहुत अच्छे तरीके से इस पाठ को समझ सकते हैं। तो बच्चों आप लोग जब भी पढ़िए तो अपने सामने किताब को रख करके तब पढ़ाई कीजिए। तो हम लोग अमीर चंद्र की बात कर रहे थे कि अमीर चंद्र को कौन कुछ बोल सकता है। अमीर चंद्र पहले गांव का जमींदार था और अब भी बहुत सारी जमीन का मालिक है, लेकिन हमें ओम प्रकाश का नाम तो सूची में डलवाना ही चाहिए, क्योंकि ओम प्रकाश कौन था? गरीब था ना। सरपंच ने देखा कि लोगों के बीच में खुसुर फुसुर हो रही है।
तो उन्होंने पूछा कि अगर किसी को कुछ कहना हो तो कहे। सरोज ने सूरजमल को उकसाने की कोशिश की और नटवर और बिरजू के बारे में पूछे। उसने उकसाया कि तुम नटवर और बिरजू के बारे में पूछो। तो लेकिन सूरजमल चुपचाप बैठा रहा। अमीर चंद्र ग्राम सभा में बैठा सब पर निगाह रखे हुए था। सरोज ने उठकर कहा कि ओम प्रकाश का नाम सूची में होना चाहिए। दूसरे लोगों ने भी माना कि ओम प्रकाश का परिवार बहुत गरीब है। सरपंच ने पूछा कि उसका नाम सूची में क्यों नहीं था। तो जिस शिक्षक ने गरीबी रेखा के नीचे आने वाले परिवारों का सर्वेक्षण किया था, उसने बताया कि मैं ओम प्रकाश के घर कई बार गया, पर हर बार वहाँ ताला लगा हुआ था। वो शायद कहीं काम ढूँढने के लिए गया हुआ था। तो सरपंच ने कहा कि ओम प्रकाश की पारिवारिक आय देखी जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से ओम प्रकाश की सबसे पहले पारिवारिक देखी जाएगी और अगर वह सरकार द्वारा तय की गई राशि से कम है तो उसका नाम भी सूची में शामिल किया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से उसको देखा जाएगा, अगर उसका सरकार द्वारा तय किया गया जो राशि से कम है अगर उसकी आय, तो उसको उसका नाम भी क्या है सूची में लिखा जाएगा। इसके बाद हम लोग ग्राम पंचायत के बारे में पढ़ेंगे कि ग्राम पंचायत क्या है। तो ग्राम पंचायत की नियमित रूप से बैठक होती है। उसका मुख्य काम उनके क्षेत्र में आने वाले उनके क्षेत्र में आने वाले गाँव में विकास कार्य लागू करवाना होता है, यानी गाँव का विकास कराना, ठीक है। जैसा कि आपने देखा, ग्राम सभा की पंचायत के काम को स्वीकृति देती है, हैं? यानी ग्राम सभा ही जो होती है वो ग्राम पंचायत के काम को स्वीकृति देती है, तभी पंचायत अपना काम कर पाएगी, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर आप लोगों का चित्र दिया हुआ है, तो चित्र के माध्यम से आप लोग अच्छे से समझ भी सकते हैं कि ये ये चित्र जो है वो महाराष्ट्र के दो पंच, जिन्हें 2005 में अपनी पंचायत में उल्लेखनीय काम करने के लिए निर्मल ग्राम पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ठीक है बच्चों। अब इसके बाद आप लोगों का कुछ प्रश्न भी दिया हुआ है कि ग्राम सभा में गरीबी रेखा के नीचे आने वाले परिवारों की जो सूची निर्धारित हो रही थी, जो आप लोग की किताब में दिया हुआ है, क्या उसमें कोई गड़बड़ी थी? यदि हाँ तो वह गड़बड़ी क्या थी? अभी हमने आपको बताया सरोज ने सूरजमल से बोलने के लिए कहा, फिर भी वह चुप क्यों रहा? इसका क्या कारण था? आप अपने से सोचिए और बताइए क्या कारण हो सकता है। क्या आपने ऐसी अन्य समस्याएँ देखी हैं जहाँ लोग अपने लिए ही बोल नहीं पाते? यानी अपने लिए नहीं बोल पाते हैं तो वो दूसरे के लिए क्या बोलेंगे? आपके अनुसार ऐसा क्यों होता है? इंसान को बोलने से कौन सी चीज़ रोकती है? ठीक है बच्चों, अभी हम लोगों ने ग्राम पंचायत के बारे में पढ़ा। अब हम लोग ग्राम पंचायत के काम देखते हैं। तो सड़कों, नालियों, स्कूलों, भवनों, पानी के स्रोतों और अन्य अन्य सार्वजनिक उपयोग के भवनों का निर्माण और रखरखाव, यानी जो सड़कें खराब हो गई हैं, सड़कों की मरम्मत कराना, नालियों को बनवाना, स्कूल भवन और पानी के स्रोतों का उपयोग करवाना, ठीक है, उसका पानी के स्रोत का कैसे पानी प्राप्त होगा गाँव को, ये सारी व्यवस्था करना किसका काम होता है? ग्राम पंचायत का, ठीक है। तो उसके बाद स्थानीय कर लगाना और इकट्ठा करना, ये भी है कि जगह जगह स्थान पर टैक्स लगवाते हैं और उसको इकट्ठा करते हैं। गाँव के लोगों को रोजगार देने संबंधी सरकारी योजनाएँ लागू करना, ठीक है, ये सारे काम होते हैं। फिर ग्राम पंचायत की आमदनी के स्रोत क्या हैं, यानी ग्राम पंचायत की आय जो आती है जो ग्राम पंचायत को, वो उसके क्या क्या स्रोत होते हैं। तो घरों और बाजारों पर लगाए जाने वाले जो टैक्स होते हैं उससे मिलने वाली राशि उनकी आमदनी होती है। विभिन्न सरकारी विभागों द्वारा चलाई गई योजनाओं की राशि जो जनपद और जिला पंचायत द्वारा जाती है, और उसके बाद जो समुदाय के काम के लिए मिलने वाले दान, इस तरह से उनकी अपनी आमदनी हो जाती है। फिर हम लोग देखेंगे कि कुछ राज्यों में ग्राम सभा काम करवाने के लिए समितियाँ बनाई जाती हैं, ठीक है। तो जो समितियाँ बनती हैं, उदाहरण के लिए निर्माण समिति, मान लीजिए कि गाँव में एक समुदाय केंद्र का भवन बनवाना है, ठीक है, यानी कि एक सामुदायिक केंद्र भवन बनवाना है, तो ये काम निर्माण समिति करेगी। एक समिति बना दी गई जिसका नाम है निर्माण समिति। अब इन समितियों में कुछ सदस्य ग्राम सभा के होते हैं और कुछ सदस्य पंचायत के होते हैं।
ये दोनों मिलकर के ग्राम के विकास विकास के लिए काम करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि हरदास ग्राम पंचायत ने क्या क्या काम किया। हरदास गाँव की ग्राम सभा में पानी की समस्या को सुलझाने के लिए जो विकल्प दिए गए थे, क्या वे आपको याद हैं कि क्या क्या विकल्प था सुलझाने के लिए? हमने अभी अब आपको बताया था, है ना? जब हरदास, देखिए बच्चों, जब हरदास ग्राम पंचायत की बैठक हुई तो कुछ पंचों ने इस मुद्दे को दोबारा उठाया। उस बैठक में सरपंच, पंच और सचिव उपस्थित थे। ये सारे इन सब के बारे में आप लोगों ने पढ़ा है ना कि अभी सरपंच क्या काम किए, सरपंच कौन होते हैं, सचिव कौन होते हैं। तो पंचायत के सदस्यों ने पहले एक कुआँ साफ करने और दो हैंडपंप को गहरा करने के लिए विकल्प पर सोच विचार किया ताकि गाँव को पानी के बिना न रहना पड़े। तो सरपंच ने जो सुझाव दिया कि पंचायत के पास हैंडपंप की देखरेख के मद में कौन पैसा है, ठीक है, और सॉरी उनके देखरेख में कुछ पैसा है, सो उन्हीं पैसों को इस काम में लगाया जा सकता है। इस पर सभी सदस्य मान गए और सचिव ने उनके निर्णय को रजिस्टर में दर्ज कर लिया, क्योंकि सचिव का यही काम होता है ना कि जो भी पंचायत बैठती है उसका निर्णय जो होता है उसका रिकॉर्ड रखना, ठीक है। तो उसने क्या किया, उसको अपने रजिस्टर में दर्ज कर लिया। उसके बाद सभी सदस्य मिलकर समस्या के स्थायी हल का विचार करने लगे। उनको पता था कि अगली बैठक में ग्राम सभा के सदस्य फिर से प्रश्न पूछेंगे। कुछ पंचों ने शंका जाहिर करते हुए पूछा कि क्या जल संरक्षण से पानी के स्तर में कोई विशेष फर्क पड़ेगा? इस पर बहुत चर्चा हुई। अंत में यह निर्णय, देखिए बच्चों, अंत में यह निर्णय हुआ कि ग्राम पंचायत जो है वो खंड विकास अधिकारी से बात करके इस योजना पर अधिक जानकारी इकट्ठा करेगी, ठीक है। तो इस तरह से यह निर्णय लिया गया कि जो ग्राम पंचायत है वो अधिकारी से बात करके इस योजना पर अधिक जानकारी इकट्ठा करेगी। इसके बाद आप लोगों के ये देखिए एक बॉक्स में आप लोगों के बहुत सारे प्रश्न भी पूछे जा रहे हैं, जैसे जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ वैसे वैसे। तो हर दास ग्राम पंचायत में क्या-क्या निर्णय लिए गए थे?
और उसके बारे में आप देखिए, क्या आपको लगता है कि ये निर्णय लेने ज़रूरी थे जो निर्णय लिए गए? तो इस तरह से कुछ प्रश्न दिए हुए हैं, इसको आप लोग सोचिएगा, विचार करिएगा, ठीक है, और उत्तर देने की, उत्तर लिखने की कोशिश कीजिएगा। तो ऊपर दिए गए विवरण में से एक प्रश्न बताइए जो अगली ग्राम सभा की बैठक में लोक पंचायत से पूछ सकते हैं, यानी अगली जो बैठक है उसमें पूछा जा सकता है। ठीक है बच्चों, इसके बाद हम लोग पंचायत के तीन स्तर के बारे में पढ़ेंगे कि पंचायत के तीन स्तर होते हैं। तो क्या होते हैं वो हम लोग पढ़ते हैं कि देखिए, हरदास गांव की ग्राम सभा और पंचायत के बारे में पढ़ने के बाद आपको समझ में आ ही गया होगा कि पंचायती राज व्यवस्था एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा लोग अपनी सरकार में भाग लेते हैं, यानी जिसके द्वारा लोग अपनी सरकार में भाग लेते हैं। और पंचायती राज व्यवस्था लोकतांत्रिक सरकार की पहली सीढ़ी है, सबसे पहला चरण है, यानी कि सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था होती है। लोकतांत्रिक सरकार की सबसे पहली सीढ़ी है और ग्राम पंचायत ग्राम सभा के प्रति जवाबदेह होती है। जो ग्राम पंचायत होती है, जो ग्राम सभा बैठी जाती है, उसके प्रति वो जवाबदेह होती है, यानी जो प्रश्न पूछा जा सकता है उसका वो जवाब दे सकती है, क्योंकि ग्राम सभा के लोग ही उनको चुनते हैं। ग्राम सभा के लोग ही ना ग्राम पंचायत का चुनाव करते हैं। तो पंचायती राज व्यवस्था में लोगों की भागीदारी दो और स्तरों में होती है। ग्राम पंचायत के बाद जो दूसरा स्तर होता है विकास खंड का होता है। तो पहला हो गया ग्राम पंचायत और दूसरा हो गया उसका जो दूसरा स्तर है वो विकास खंड। इसके जल जनपद पंचायत या पंचायत समिति कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? जनपद पंचायत या पंचायत समिति कहते हैं। एक पंचायत समिति में कई ग्राम पंचायतें होती हैं। पंचायत समिति के ऊपर जिला पंचायत, जिला परिषद होती है। ये तीसरा स्तर है, ठीक है। तो पहला क्या हुआ? पहला हो गया आपका ग्राम पंचायत। ग्राम पंचायत के स्तर हैं तो दूसरा स्तर हमने विकास खंड का होता है, यानी कि जनपद का होता है, जनपद पंचायत का होता है, ठीक है, ये जिसको हम लोग पंचायत समिति कहते हैं। और तीसरा जो होता है वो जिला पंचायत का होता है। तो ये जो तीसरा स्तर है जिला पंचायत, एक जिले के, ठीक है, जिले के स्तर पर विकास की योजना बनाती है और पंचायत समिति की मदद से जिला परिषद सभी पंचायतों में आवंटित राशि के वितरण की व्यवस्था करती है। तो संविधान में दिए गए जो निर्देशों के आधार पर देश के हर राज्य ने पंचायत से जुड़े कानून बनाए हैं और इसीलिए पंचायत संबंधी कानून हर राज्य में कुछ अलग-अलग हो सकते हैं। तो जो पंचायती राज कानून होते हैं वो अलग-अलग कानून हो सकते हैं, क्योंकि अलग-अलग पंचायत होती है तो उसके अलग कानून भी हो सकते हैं। इसके पीछे मुख्य विचार यही है कि अपने गांव की व्यवस्था में लोगों की भागीदारी बढ़े और उन्हें अपनी जवाब उठाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिले। तो बच्चों, इस तरह से ये सम, ये ग्राम पंचायत है, ग्राम पंचायत के कार्य थे और उनके स्तर के बारे में आप लोगों ने पढ़ाई की।